सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? हाँ जी मित्रों, सो स्वागत है आप सबका टू दिस वीडियो जहां हम डिस्कस करेंगे CA Final Audit का नवंबर 24 का 12 डेज Revision Planner। तो सबसे पहले आपके मन में आएगा सवाल, सर क्या हमको हमको जो हमारा AUDIT है, हमको जो हमारा AUDIT है सर, इसको 12 डेज में रिवाइज करने की नीड क्या है? What is the need to revise in 12 days? तो मुझे एक बात बताओ, एग्जाम से पहले कितना टाइम मिलेगा सर? 1.5 डेज। क्या आप 1.5 डेज में रिवाइज कर पाओगे अगर आपने 3 दिन में रिवाइज नहीं किया होगा? नहीं सर। क्या 3 दिन में रिवाइज कर पाओगे अगर 6 दिन में रिवाइज नहीं किया होगा? नहीं सर। क्या 6 दिन में रिवाइज कर पाओगे अगर 12 दिन में रिवाइज नहीं किया होगा? The answer is no. तो पहले हम क्या करेंगे, AUDIT को 12 दिन में रिवाइज करेंगे एकदम अच्छे से। अगर 12 दिन में रिवाइज कर रखा होगा तो 6 दिन में भी रिवाइज हो जाएगा, 3 दिन में भी हो जाएगा और 1.5 डेज तो एकदम हलवे की तरह हो जाएगा। So this is the concept और लर्निंग कर्व जो हमने बचपन से सीखा है, अब हम इसको अप्लाई करेंगे। सर सारे के सारे बच्चे on this positive note ready हो जाएं फॉर दिस वीडियो। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि ये बाकी CA FINAL स्टूडेंट्स तक भी पहुंच सके। वीडियो पे लाइक टारगेट रखते हैं सर कितना? 111, और मुझे पूरा विश्वास है आप जल्द ही इसको अचीव करवा दोगे। चलो सर, तो सबसे पहले आ जाते हैं 12 डेज Revision Planner। सर सबसे पहले स्टार्ट करेंगे सबसे आसान और सबसे scoring topic, that is professional ethics. यानी प्रोफेशनल एथिक्स के लिए मैं आपको दे रहा हूं 1.5 डेज। हाँ मित्रों, तो हमने इसके लिए यूट्यूब पे ऑलरेडी अराउंड 4 आवर्स की मैराथन वीडियो डाल रखी है। आपने कुछ नहीं करना सर, शांति से प्रोफेशनल एथिक्स हो सके तो पहले सेल्फ रिवाइज करना। अगर सेल्फ रिवाइज नहीं हो रहा, आपको लगता है कि नहीं हमको रिवीजन से करना है, तो 4 आवर्स की मैंने इसकी मैराथन रिवीजन डाल रखी है। आप रिवीजन के साथ साथ ही चीजों को प्रॉपरली करते चलना। मैंने उसमें साफ साफ बताया कि भाई किन चीजों के ऊपर हमें फोकस करना है, याद करने में कौन सी ऐसी चीजें हैं जिनको बस रीड करके चलना है। मेरी आपसे इस रिक्वेस्ट रहेगी, जो एथिक्स है, जो एथिक्स है हम उसको जनरली 3 पार्ट्स में बांटते हैं। एक तो इनिशियल प्रोविजंस जो होते हैं, ठीक है सर, फिर आते हैं आपकी क्लॉजेस की दुनिया, एंड क्लॉजेस के बाद आती है काउंसिल गाइडलाइंस। इन तीनों ही चीजों में से किसी को भी प्लीज लाइटली मत लेना, प्लीज किसी को भी लाइटली मत लेना। मेक श्योर जो भी क्लॉजेस हैं इनको आप लर्न करके चल रहे हो। कई बच्चे गलती करते हैं सर, उनको लगता है क्लॉजेस के नीचे भी जितनी सारी बातें रखी है वो सब भी याद करनी है। नहीं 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 नहीं, सिर्फ क्लॉज याद करना है, उसके जो सपोर्टिंग लाइन होती है कि वो क्लॉज क्यों आया गया। जैसे clause 1 part 1 of first schedule के लिए लिखा जाता है that this clause is intended to safeguard the public from the unqualified accountants working under the wheel of qualified accountants. तो उस तरह की जो लाइनें होती है वो इक्की दुक्की लाइन आपने बस याद करके चलनी है, बट जो नीचे का मैटर है उसको बस समझ के चलना है, because at the end of the day professional ethics पे आपके पास कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आता है, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आता है, जिसको आप इजीली डील कर पाओगे। तो प्रोफेशनल एथिक्स के लिए मैं आपको दे रहा हूं 1.5 डेज प्लस उसी के अलावा उसके साथ साथ इसी से रिलेटेड और एक छोटा सा प्यारा सा टॉपिक है S Q C one S A two twenty. पक्की पक्की बात है, इसका भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। कम से कम 5 से 10 नंबर की वेटेज आप इसकी मान के चलो। तो ये जो S Q C one S A two twenty है, अगेन 46 मिनट्स की रिवीजन वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब पे अवेलेबल है। तो आपने क्या करना है, क्लासेस आपने ऑलरेडी कर रखी है, उसके बाद बस आप एक बार वो रिवीजन वीडियो देखना और एक बार नोट्स को कवर करना, पूरा S Q C one S A two twenty tips पे आ जाएगा।
तो मैं ये दो टॉपिक्स इकट्ठे आपको करने के लिए कितना दिन दे रहा हूं सर? दो दिन दे रहा हूं। एंड ट्रस्ट मी, अगर इन दो दिनों में आपने इन चीजों को प्रॉपरली कर लिया, प्रॉपरली एकदम अच्छे से इनके साथ डील कर लिया, आपके 20 से 25 नंबर कहीं नहीं गए, आपके 20 से 25 नंबर कहीं नहीं गए। मिनिमम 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 20 नंबर तो डन डना डन डन। पास होने के लिए चाहिए 40, 40 में से 20 नंबर आपके यहीं के यहीं हो जाएंगे। सर आपके मन में अब एक सवाल आ रहा होगा, प्रोफेशनल एथिक्स में सर अराउंड 100 क्वेश्चंस है, तो क्या वो 100 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी हमको साथ साथ करनी चाहिए? सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, पहला फोकस करना, पहली जो फोकस है उसको किस पे करना है? नोट्स को कवर करने में। जैसे ही एक बार आपके नोट्स कवर हो जाते हैं, बिकॉज क्वेश्चंस की जितनी भी बारीकियां हैं वो हमने नोट्स में ऑलरेडी इंक्लूड कर रखी है। तो आपने क्या करना है, सपोज आपने नोट्स कवर करे प्रोफेशनल एथिक्स के, आपने सोचा कि भाई आज मैं इनिशियल प्रोविजंस ऑफ प्रोफेशनल एथिक्स और फर्स्ट शेड्यूल कंप्लीट करूंगा, तो जो इनिशियल प्रोविजंस है और फर्स्ट शेड्यूल है ये कंप्लीट कर लेना, ठीक है सर। उसके बाद उसके बाद जो भी पढ़ा है उसको एक बार रिवाइज कर लेना, फिर जाना सेकंड शेड्यूल पे और काउंसिल गाइडलाइंस पे, उनको भी कंप्लीट कर लेना। देन आप जाओगे क्वेश्चन बैंक पे। अब जब आप क्वेश्चन बैंक पे जाओगे ना, तब आपका रियल टेस्ट ऑफ माइंड होगा। सर क्यों? क्योंकि अभी तक तो आपको क्या था ना, जो आप क्लॉज पढ़ रहे थे और उसके जो पॉइंट्स थे आपको पता था इस क्लॉज के यही पॉइंट्स हैं, हाँ सर। अब जब आप क्वेश्चन बैंक पे जाओगे ना, तब आपको समझ आएगा अच्छा अब ये क्वेश्चन रीड करना है, मुझे क्लॉज आइडेंटिफाई करना है। मोस्टली बच्चे गलती क्या करते हैं सर, मोस्टली बच्चे ये गलती करते हैं कि क्लॉज पढ़ते हैं और उसका क्वेश्चन करते हैं, क्लॉज पढ़ते हैं उसका क्वेश्चन करते हैं, बट एग्जाम में क्या आईसीएआई क्लॉज लिख के देता है? नहीं, हमको आइडेंटिफाई करना है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, पहले प्रोफेशनल एथिक्स के नोट्स को एकदम अच्छे से निचोड़ लेना, अच्छे से कवर कर लेना, then go and practice the question bank. हो सकता है इन दो दिन में आपका पूरा क्वेश्चन बैंक कवर ना हो प्रोफेशनल एथिक्स का, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसके लिए आप एक घंटा निकाल लेना, इसके लिए जो अगले ती-, दो तीन दिन है उसमें एक घंटा निकाल लेना कि भाई जो प्रोफेशनल एथिक्स के क्वेश्चंस हैं उनको मैं भले ही पांच दिन में स्प्रेड आउट करके चलूंगा, बट घबराना नहीं है, ठीक है, ठीक है सर। उसके बाद सर डे थ्री पे हम स्टार्ट करेंगे स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के साथ। जो आपके स्टैंडर्ड्स हैं उनकी ओवरऑल वेटेज है सर पेपर में 50 marks, and trust me these are very very scoring. सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे एस ए 240। इवन इसकी भी रिवीजन वीडियो मैंने आपको यूट्यूब पे दे रखी है अराउंड 1.5 आवर्स में। ट्रस्ट मी एस ए 240 को एकदम आप होलिस्टिकली अच्छे से कवर करके चल सकते हो, बहुत ही इजी, बहुत ही स्कोरिंग ऐसे from exam point of view. और इस बार मुझे पक्का पक्का लगता है इसमें से भाई साहब सवाल आना ही आना चाहिए, ठीक है। जिस तरह से आईसीएआई ने इसको वेटेज दी है, very very likely that the question will be asked from this standard. So please SA 240 को अच्छे से कवर करके चलना। 3 टू 4 आवर्स आप इसमें से आराम से लगा सकते हो, including the question bank. Yes, question bank आपको अभी से कवर करके चलना है, बिकॉज दोस्तों क्या होता है ना, एंड में हमारा क्वेश्चन बैंक कवर नहीं होता और जब आईसीएआई के रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं तो बड़ा रिग्रेट फील होता है। फर्स्ट रिवीजन में अगर सारे क्वेश्चन कर लोगे तो नेक्स्ट रिवीजन के लिए फिल्टरिंग ईजी हो जाएगी। Got it, got it sir. इसके बाद ये छोटे छोटे प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से स्टैंडर्ड्स हैं, 250, 260, 265, 299।
ठीक है, ये चार स्टैंडर्ड्स, ये चार स्टैंडर्ड्स को करने में मुझे नहीं लगता आपको चार घंटे से ज्यादा लगेंगे। 250 में I think definitely 1 to 1.5 hours लग सकते हैं। 260, 265 मिला के एक घंटे से डेढ़ घंटा लगेगा, दोनों छोटे छोटे क्यूट क्यूट से स्टैंडर्ड्स हैं। 299 भी एक छोटा सा स्टैंडर्ड्स है। तो तीन स्टैंडर्ड्स, ये जो तीन स्टैंडर्ड्स हैं इनको करने में लगभग आपको डेढ़ से दो घंटे लग सकते हैं और 250 को करने में भी डेढ़ से दो घंटे, तब भी मैंने आपको चार घंटे दे दिए हैं। ठीक है, बात समझ आती है? समझ गए सर। फिर जाएंगे 402 और ऐसे ही 3402, दोनों इंटरलिंक्ड एसेज हैं, दोनों इंटरलिंक स्टैंडर्ड्स हैं। अगेन इन दोनों को करने में भी लगभग तीन से चार घंटे लगेंगे। मैं आपको बता देता हूं 402 को करने में आप भले ही दो से ढाई घंटे लगा दो, तीन घंटे भी लगा दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 3402 में कुछ है ही नहीं, 3402 में कुछ है ही नहीं। अगर आपने 3402 पढ़ रखा होगा तो आपको पता लगेगा हर बार किसकी बात हो रही होती है sir. Type one, type two report, design of the description of the system, control objective, controls की इफेक्ट, कंट्रोल्स का डिजाइन, कंट्रोल्स की इफेक्टिवनेस एंड रिपोर्ट। बस एक ही बात पूरे स्टैंडर्ड में बार बार कर रखी है। तो प्लीज 402 को अच्छे से कर लेना, उस पर एकदम अच्छे से टाइम लगा लेना, देन फिर आप 3402 के पास चलोगे। ट्रस्ट मी, इसमें भी आपके पास काफी टाइम बचेगा। जो टाइम बचेगा ना उसमें ये एथिक्स वाले जो क्वेश्चन है बचे हुए उनको आप करके चलना। Got it? Got it sir. मैं बोल रहा हूं घबराना मत, मैं पूरे टाइम आपके साथ जुड़ा हुआ हूं, एज अ फैकल्टी पूरे टाइम आपके पास जुड़ा हुआ हूं। आपके पास डाउट सपोर्ट नंबर है मेरा, कभी भी कहीं पे भी कोई भी चीज लगती है feel free to connect and I will be there to help you out. ठीक है सर। देन आता है सर डे फोर। डे फोर में हमें क्या करना है, सबसे पहले 500 सीरीज के साथ स्टार्ट करना है, छोटे छोटे स्टैंडर्ड। सबसे पहले आएगा 500, 501, 505, 510। ये चारों स्टैंडर्ड्स को करने के लिए अगेन मैं आपको दे रहा हूं चार घंटे। सर 500 में अगर हम ध्यान से सोचें कुछ है ही नहीं, अगर हम 500 में ध्यान से सोचें कुछ है ही नहीं। याद रखने वाली चीजें कितनी है सर? मैनेजमेंट एक्सपर्ट वाले पॉइंट्स। मैनेजमेंट एक्सपर्ट वाले पॉइंट्स को याद रखने में कितना टाइम लगेगा, उसके प्रोसीजर्स और उसके मैटर्स मुश्किल से मान लो आपको लग गए 15 से 20 मिनट। ठीक है सर। उसके बाद 500 में कौन सा टॉपिक और इंपॉर्टेंट आता है? इंक्वायरी वाला, चलो वो भी कर लिया। खींच तान के, खींच तान के भी मान लो चलो 40-45 मिनट से ज्यादा तो नहीं लगेंगे, बाकी मिसलेनियस टॉपिक्स एक दो करने में नहीं सर। 501, 501 में मैं मानता हूं आपको टाइम थोड़ा एक्स्ट्रा लगेगा सर। क्यों? क्योंकि इसमें आपके पास इन्वेंट्री भी है। इन्वेंट्री वाले एरिया को मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी प्लीज एक घंटे में निपटा देना, उससे ज्यादा उसमें टाइम नहीं लगना चाहिए। वेरी वेरी इजी, जस्ट एक फ्लो में चलते जाना। इसकी भी आई थिंक मैंने रिवीजन वीडियो यूट्यूब पे डाल रखी है, आराम से उसको गो थ्रू करोगे हो जाएगा। 505, 505 में अगेन मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, मेन फोकस किस पे रहेगा सर? पीसीआर और NCR, positive confirmation request, negative confirmation request. ठीक है सर। जनरली आईसीआई इस लेवल पे फैक्टर्स वाले क्वेश्चन नहीं पूछने चाहिए, बट वो फैक्टर्स वाला क्वेश्चन भी हमने अच्छे से क्लास में याद कर रखा है। तो 505 को भी मुझे लगता है कवर करने में 40-45 मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे। 510 छोटा सा 2-3 पेज का स्टैंडर्ड है, ज्यादा कुछ इसमें खास है नहीं। I feel चारों स्टैंडर्ड्स को करने में अगर आप ऑन एन एवरेज एक एक घंटा भी मान लो, अगर आप ऑन एन एवरेज एक घंटा भी मान लो, 510 में भले टाइम कम लगेगा, 501 में ज्यादा लगेगा, तब भी 4 घंटे में इजीली आपके सारे स्टैंडर्ड्स हो जाएंगे। फिर आता है सर 550, 560। 550 में भी, 550 में भी मुझे नहीं लगता एक घंटे से ज्यादा लगना चाहिए, मैक्सिमम डेढ़ घंटा लग जाएगा। 560 की अभी मैंने रिसेंटली रिकॉर्ड करके एक रिवीजन वीडियो डाली थी जिसमें अराउंड 30 टू 40 मिनट्स में थर्टी टू फोर्टी मिनट्स में पूरा डिटेल में आपको 560 रिवाइज करा रखा है। तो अगेन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज सात घंटे के अंदर अंदर ये सारे स्टैंडर्ड्स आप निपटा लेना। मैंने जो आपको स्ट्रक्चरिंग करके दी यही सोच के दिए कि सुबह आप मान लो तीन से चार घंटे का सेशन निकालते हो, फिर आप दोपहर में एक तीन से चार घंटे का सेशन निकालते हो, शाम को और रात को, ठीक है। शाम को आपके पास एक और सेशन आ जाएगा फाइव सेवेंटी का, दो से तीन घंटे। फाइव सेवेंटी में एक्चुअल में दो से तीन घंटे नहीं लगेंगे, बट इसके क्वेश्चंस थोड़े ज्यादा है, तो कहीं ना कहीं इसमें थोड़ा टाइम ज्यादा लग सकता है। अगर आपको 570 के जो क्वेश्चन बैंक है उसकी अगर एक रिवीजन चाहिए, उसकी अगर एक रिवीजन चाहिए जहां पे हम फटाफट फटाफट सारे के सारे क्वेश्चंस को एक बार डिस्कस कर ले, प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। उसका पूरा का पूरा फाइल ऑलमोस्ट रेडी है, हमने उसको डिस्कस किया था इस बार रेगुलर बैच में। Do let me know, I will cover it on YouTube for all of you. Got it sir. Then आता है ऐसे 580 मरियल सा स्टैंडर्ड है, एक घंटा लगा के इजीली आपका हो जाएगा। तो ये आपका पूरा का पूरा प्लान रहेगा for day number four. Then comes day five. Day five में मैंने आपके लिए बढ़िया रखा है सर 600 की सीरीज, ऐसे 600, 610, 600 से रिलेटेड है आपका ग्रुप AUDIT. ग्रुप AUDIT भी मुझे नहीं लगता आपको डेढ़ से दो घंटे से ज्यादा लगेंगे, फिर भी मान लो तीन घंटे भी अगर आप ग्रुप AUDIT में लगा लेते हो तब भी एक घंटा आपके पास ऐसे 600 के लिए बचता है और चार घंटे में दोनों टॉपिक्स इजीली आप कर पाओगे, ठीक है सर। इंटरनल AUDIT 610, see I can empathise with you. ICAI ने इंटरनल AUDIT में बहुत सारे टॉपिक्स डाले हैं। इस इंटरनल AUDIT की भी जो लेटेस्ट रिवीजन वीडियो है, yes you heard it right, जो हमारी लेटेस्ट रिवीजन वीडियो हमने अभी रेगुलर बैच में रिकॉर्ड करी है वो मैं आपके लिए अवेलेबल करा दूंगा on the YouTube, and easily आपका एक से डेढ़ घंटे में पूरा इंटरनल AUDIT उसी में रिवाइज हो जाएगा। 610 रिवाइज करने में मुझे नहीं लगता आधा घंटा 45 मिनट से ज्यादा लगेंगे अगर आपने प्रॉपर्ली क्लास कर रखी है। Still I have given you five to six hours, एकदम दिल खोल के, दिल खोल के मैंने आपको इसके लिए भी टाइम दिया है। फिर ये सब छोटे छोटे स्टैंडर्ड है 200, 210, 230, इनकी अपनी कुछ वैल्यू नहीं होती, बट जो इनके टॉपिक्स होते हैं बाकी जगह आपको काम आते हैं। तो ऐसे 200 में प्लीज इसको सेलेक्टिवली याद करना, जैसे कि इनहेरेंट लिमिटेशंस ऑफ ऑडिटिंग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया, उसको कवर कर लिया। फिर इनहेरेंट लिमिटेशंस का क्या ये मतलब होता है कि हम अपने AUDIT प्रोसीजर्स ठीक से ना करें? नहीं सर, हमको परसुएसिव एविडेंस तो लेना ही पड़ेगा, हमें अपना AUDIT एज पर स्टैंडर्ड्स करना ही पड़ेगा। तो जो इसके क्वेश्चन बैंक है ना इन तीनों के, उन क्वेश्चन बैंक्स को प्लीज अच्छे से करना और बाकी स्टैंडर्ड्स को एक बार समझ लेना, that's all is required. Then आ जाओ सर सिक्स पॉइंट पे, डे नंबर सिक्स पे आ गए। डे नंबर सिक्स पे हमें क्या करना है सर, डे नंबर सिक्स तक आप थोड़ा थोड़ा थक गए होगे, ठीक है। तो अब क्या करेंगे ना, अब हम हल्के हल्के स्टैंडर्ड्स उठाएंगे। हल्के हल्के स्टैंडर्ड्स का क्या मतलब है, जो अब तक पढ़ा वही सब रिवाइज होता है इन स्टैंडर्ड्स में। अगर आपने स्टैंडर्ड अच्छे से पढ़े तो अब तक तो आपको रियलाइज हो गया होगा इनकी अपनी कोई ज्यादा वैल्यू नहीं है, जो हम पहले पढ़ चुके होते वही हमें काम आता है इन स्टैंडर्ड्स को रिवाइज करने में। तो ऐसे सिक्स ट्वेंटी में आपका रिवाइज हो जाएगा, ऐसे पांच सौ, तो पहले ऐसे पांच सौ को क्विक रिवाइज करना, देन ऐसे सिक्स ट्वेंटी कर लेना, ठीक है सर, लगभग डेढ़ घंटे में ईजिली हो जाएगा। फिर ऐसे आठ सौ की सीरीज करने में मामूली सी मरियल सी सीरीज है, ठीक है, दो से ढाई घंटे से ज्यादा नहीं लगने चाहिए, फिर भी मैंने आपको तीन से साढ़े तीन घंटे दिए हैं, ट्रस्ट मी मजा आ जाएगा, ठीक है सर। देन 4400, 4410, अगेन बहुत प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से दो दो तीन तीन पेज के स्टैंडर्ड्स हैं, फिर भी मैंने आपको दो दो तीन तीन घंटे दिए, तो भाई साहब अच्छे से करना, इसमें काम चोरी नहीं करनी, ठीक है सर। देन कम साढ़े चौबीस सौ, साढ़े चौबीस सौ दस, ये थोड़े से बड़े बड़े स्टैंडर्ड्स हैं, तो accordingly I have given you 4 to 5 hours. So रोज आपका AUDIT का 8 से 10 घंटा, 10 से 12 घंटे का प्लानर मैंने आपको दे दिया है। इसी तरह से I have given you day 7, 8, 9, 10 पूरा का पूरा मैंने बताया। यहाँ पे अगर आप देखोगे लास्ट में जाके, लास्ट में जाके मैंने आपके लिए टॉपिक्स काफी आसान कर दिए। जैसे <coughs> जैसे 700 की सीरीज, चैप्टर 2 AUDIT प्लानिंग, दोनों सीधे साधे स्टैंडर्ड्स हैं डे 10 पे। डे 11 पे बैंक AUDIT मैंने आपको पूरा नहीं बोला एक साथ करने के लिए, क्योंकि पूरा अगर बैंक AUDIT एक साथ करने जाते बैंड बज जाती है। तो अपन क्या करेंगे, 25% बैंक AUDIT करेंगे, लगभग 2 घंटे लगा के, फिर बैंक AUDIT छोड़ देंगे। एनबीएफसी AUDIT एकदम क्यूट सा चैप्टर है, 1 घंटे में मैंने आपको पूरा डिटेल में रिवाइज करा रखा है यूट्यूब पे, उसी के साथ साथ पूरा एनबीएफसी AUDIT निपटा लेना। 1 घंटे में उसके साथ रिवाइज कर लेना। मान लो 1.5 घंटे भी लग गए, 2 घंटे भी लग गए, चलेगा। अगले 1 घंटे में इसका क्वेश्चन बैंक निपटा लेना। 315 और 330 में ज्यादा याद रखने लायक चीजें नहीं है, इनको बस एक बार समझ के चलना और इनका क्वेश्चन बैंक अच्छे से कवर कर लेना। देन कम्स कारो 2020, 20 मिनट की रिवीजन वीडियो यूट्यूब पे, अगेन एकदम अच्छे से कंफर्टेबली हो जाएगा। Company audit is a repetition, जो चीज आप इंटर लॉ में पढ़ के आए हो, इंटर AUDIT में पढ़ के आए हो, तो दोनों को मिला के भी मैक्सिमम 3 घंटे लगेंगे। क्यों? क्योंकि कारो 2020 का क्वेश्चन बैंक अच्छा है, इसके अंदर कम से कम 10 से 12 क्वेश्चन आपको बढ़िया वाले मिल जाएंगे, तो उनसे कारो की अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। देन बचा बैंक AUDIT 25%, उसको 2 घंटे लगा के, इमर्जिंग एरियाज 2 से 3 घंटे लगा के, इमर्जिंग एरियाज की भी 25 मिनट की रिवीजन वीडियो दे रखी है, फिर भी 2 से 3 घंटे दे दिए भाई, ठीक है, अच्छे से एक बार गो थ्रू कर लेना, अच्छे से चीजों को याद कर लेना एंड फिर आगे बढ़ जाना। ऐसे 540 again I have given you 4 hours because it is one of ICAI's favourite standards. थोड़ा सा टेक्निकल है, थोड़ी मजेदार बातें हैं, तो लगभग 4 घंटे लग सकते हैं इसको अच्छे से कवर करने के लिए, ठीक है। तो ये आपका 12 दिन का प्लानर मैंने आपको पूरा का पूरा एकदम, मैं बताऊं ना, जितना मैं एम्पैथाइज कर सकता था आपके साथ, जितना एम्पैथाइज कर सकता था उतना एम्पैथाइज करके मैंने आपके लिए बनाया है, ठीक है। अगर आपको इनमें से किसी भी टॉपिक से रिलेटेड रिवीजन्स वगैरह की नीड हो, प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, I will add them on YouTube. दूसरी बात सर, ये तो 12 दिन हो गए, अभी हमारा 25% बैंक AUDIT बचा है, इसमें डिजिटल ऑडिटिंग भी नहीं आया, उनका क्या करना है? तो मैंने कहा है रिमेनिंग 50% बैंक AUDIT वो आप अपना नेक्स्ट सब्जेक्ट जो भी उठाओगे उसके पहले 1-2 दिन में निपटा लेना, रोज 2-2 घंटा पढ़ के, ठीक है सर। जो डिजिटल ऑडिटिंग है उसको आप अपनी सेकेंड रिविजन में उठाना, ठीक है, अगर उस टाइम पे आपको लगे कि यार हाँ मेरे अंदर अभी भी जान है, मैं और भी कुछ कर सकता हूँ। Got it sir. Plus मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अब जो आप अगले सब्जेक्ट्स उठाओगे before starting with your second revision, क्योंकि जो अब आपकी सेकंड रिवीजन होगी उसमें तो आपको 6 डेज ही मिलेंगे। यस सर। तो मोस्टली बच्चों की जो कंप्लेंट आती है ना, मैं आपको अभी बता देता हूं, मैं थोड़ा अंतर्यामी हो गया हूं आजकल। जो मोस्टली बच्चों की कंप्लेंट आती है वो ये आती है कि सर 12 दिन में पूरा AUDIT याद कर लिया था, जैसे ही हम 6 डेज वाली रिवीजन पे पूछे सब उड़ गया। तो क्या करें मालिक? मैंने कहा कुछ नहीं करना, अपनी इस रिवीजन और दूसरी रिवीजन के बीच का जो रास्ता है, जो आप बीच में सब्जेक्ट्स पढ़ोगे, रोज आपने 2 से 3 घंटा दो से तीन घंटा एकदम जैसे कहते हैं ना रिलीजियसली आपने डेली AUDIT पढ़ना है, every day two to three hours, morning में पढ़ो, इवनिंग में पढ़ो, आपकी मर्जी। मैं जनरली इवनिंग में पढ़ता था, मेरा एक दोस्त भी था जिसके साथ मैं रोज शाम को रिवाइज भी करता था। हम डिसाइड करते थे आज हम प्रोफेशनल एथिक्स के ये फर्स्ट शेड्यूल को पढ़ेंगे, फिर हम शाम को एक दूसरे से बढ़िया सवाल वाल पूछते थे, रिवाइज वगैरह करते थे। सो रोज आप दो से तीन घंटे निकालोगे so that you are in touch with these topics, plus आपकी एक कंफर्टेबल सेकेंड रिविजन हो जाए। तो मैं आपको बता रहा हूं कोई जरूरत नहीं है करने की, पर बैंड फिर आप ही की बजेगी, बैंड फिर आप ही की बजेगी सेकंड रिवीजन में। फिर बोलोगे सर याद नहीं आ रहा, याद नहीं आ रहा, ऊ, तो ये ऊ नहीं चलेगा। तो आपने क्या करना है, फर्स्ट रिवीजन में बारह दिन लगाने हैं, सेकंड रिवीजन जब छह दिन लगाओगे उसके बीच में जो भी सब्जेक्ट पढ़ो, कहीं ना कहीं बोरियत तो आती है कि हाँ यार बहुत पढ़ गया, थक गए थक गए थक गए। उस टाइम पे आपने क्या करना है सर, दो से तीन घंटे निकालने, या तो मॉर्निंग में निकाल लो या इवनिंग में भी, मैंने आप पे छोड़ दिया। आपने एकदम डेली AUDIT को रिवाइज करते हुए चलना है। प्लस मैं आपको बताता हूं, हम भी हम भी सर डेली AUDIT के टारगेट शुरू कर देंगे। कहां पे? On our Telegram channel clear CA, clear CA with Shubham Keswani. तो अगर आप इस Telegram चैनल पे अभी तक नहीं हो, प्लीज इसको ज्वाइन कर लो। जो भी AUDIT के डेली टारगेट्स होंगे वो इस चैनल पे आते रहेंगे। अब एक डाउट और आ सकता है, कई सारे बच्चों के पास AUDIT के नोट्स का सितंबर तेईस एडिशन होगा, तो वो सोच, बच्चे सोच रहे हैं कोई अडेंडम्स है क्या, तो वो भी अडेंडम्स इस Telegram चैनल पे आपको मिल जाएंगे। अभी तक मैंने S Q C one, S A two twenty और इमर्जिंग एरियाज के लेटेस्ट नोट्स जो है वो मैंने शेयर कर दिए हैं। प्लस एक मैं अपडेटेड फाइल दूंगा दस से पंद्रह पेजेस की, उसमें बाकी के चैप्टर्स के जो छोटे मोटे एडिशंस हैं वो भी आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगे। प्लस क्वेश्चन बैंक भी, अगर आपका क्वेश्चन बैंक भी सितंबर तेईस एडिशन का है तो जितने भी क्वेश्चन आईसीएआई ने रिसेंट आरटीपीज एमटीपीज में पूछे थे उसकी अडेंडम फाइल भी मैंने ऑलरेडी इस Telegram चैनल पे शेयर कर दी है। ठीक है, ठीक है सर। अब मैं आपको बता देता हूं कुछ इंस्ट्रक्शंस जो आपको ध्यान में रखने वाइल रिवाइजिंग दीज टॉपिक्स। पहली बात तो मैं आपको बता दूं, notes and question banks are enough. इस बार भी all India highest, by the grace of God, by the grace of Krishna ji, by the grace of God, हमारे AUDIT में ऑल इंडिया हाईएस्ट आए सर कितने? अस्सी मार्क्स। और स्टूडेंट ने क्या पढ़ा था सर? कुछ नहीं, सिर्फ नोट्स और क्वेश्चन बैंक, और कुछ कवर करने की जरूरत नहीं है। So these notes and question bank are more than enough to help you easily score seventy plus in audit. See, initially आपको लगेगा यार मैं सब कवर कर लेता हूं, ये भी कवर करता हूं, वो भी कवर करता हूं, ये भी कवर करता हूं, बट मुझे बताओ क्या वन पॉइंट फाइव डेज में आप सब कुछ मैनेज कर पाओगे? नहीं। तो तभी मैं आपको कह रहा हूं जितना मैनेज कर पाओगे उतना already we have given you in notes and question bank, that is more than enough. So be smart from beginning. ठीक है सर। सी, अगर आपको सिर्फ चीजों को समझ के चलना होता जो मैंने ऊपर दे रखी है तो सिर्फ तीन दिन भी काफी थे। I want you to learn the things properly. I want you to grasp the things properly. तो जब आपको बारह दिन दिए हैं तो make sure you are learning all the key topics properly. Sir ये की टॉपिक्स क्या है पता है? हर टॉपिक के एंड में ऑलमोस्ट हम क्या करते थे सर, जो जो ट्रिकी टॉपिक्स होते थे या फिर जहां जहां पांच पांच पॉइंट्स दे रखे हैं, छह छह पॉइंट्स दे रखे हैं, हम क्या करते थे, दो दो मिनट लेते थे, याद है, उन दो मिनट में सारे पॉइंट्स याद करते थे। तो जो जो टॉपिक्स हमने क्लास में मार्क करें कि ये फाइव स्टार टॉपिक है, फोर स्टार टॉपिक है, थ्री स्टार टॉपिक है, इसको मार्क कर लो, एग्जाम में आएगा, हाँ, उन सबको आपने याद करके चलना है। प्लस आप क्वेश्चन बैंक भी रेफर करते चलोगे तो आपको पता चलेगा यार हाँ ये क्वेश्चन, ये टॉपिक पे क्वेश्चन पूछ रखा है, so this becomes important from my exam point of view. तो हर चीज आप याद नहीं कर पाओगे, that is humanly impossible. So at least जिन टॉपिक्स पे हमने क्लास में याद किया है, जिन टॉपिक्स को लेके हमने क्लास में फ्लो चार्ट्स वगैरह बनाए हैं, इंटरलिंकिंग करी है, मेमोरी टेक्निक्स बनाई है, उनको आप अच्छे से याद करके चलोगे। प्लस जिन पे क्वेश्चन बैंक में क्वेश्चंस हैं, उसके अलावा जो टॉपिक्स हैं उनको बस रीड और अंडरस्टैंड करके चलो, that is more than enough. So you can take help of revision videos अगर आपको कोई टॉपिक वगैरह रिकॉल नहीं हो रहा, ठीक है सर। प्लस जो भी हमने फ्लो ऑफ पॉइंट्स बनाए हैं, मेमोरी टेक्निक्स बनाई है, उनकी आप हेल्प ले सकते हो। बट अल्टीमेटली दोस्त मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ी थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, स्वाद अनुसार मेहनत करनी पड़ेगी। अगर मेहनत करेंगे definitely best of the result score कर पाएंगे। Make sure you are solving the question side by side, ये बात मैंने पहले भी बताई थी। एंड क्वेश्चन सॉल्व करना जरूरी क्यों है? ताकि जो भी ट्रिकी क्वेश्चन है आप अपनी नेक्स्ट रिवीजन के लिए छटनी करते चलो। जैसे जैसे रिवीजन होती जाएंगी कम क्वेश्चंस होंगे और लास्ट 1.5 डेज के लिए आपके पास आपके खुद के सेलेक्टेड क्वेश्चंस बचेंगे। आपको किसी पे डिपेंडेंट नहीं होना पड़ेगा कि ये टीचर मुझे सेलेक्टेड क्वेश्चंस दे, नहीं, आपके पास अपने पर्सनलाइज सेलेक्टेड क्वेश्चंस रहेंगे। And yes, it can be challenging now, but it will be very comforting later on. At any point you need assistance, you have my doubt support number. अगर अभी तक नहीं है तो आप अपनी गूगल ड्राइव चेक करो, वहां पे आपको डाउट सपोर्ट नंबर मिल जाएगा and you can connect with me and your doubt will be resolved there and then. Just remember to have faith in the 2.5 hours that you spent in every class. Her class में जो आपने दो से ढाई घंटे निकाले यार, उस पर भरोसा रखो कि भाई मैंने मेहनत की है। Just follow the same approach while revising जो हम क्लास में करते थे। पहले चीजों को समझना है, फिर चीजों को याद करना है, रिकॉल करना है और आगे बढ़ जाना है। ये नहीं सोचना कि जो पुराना याद किया था वो याद रहेगा कि नहीं रहेगा। Trust me when I say this, रहेगा। हर बच्चे को फील होता है जो मैंने पुराना पढ़ा था कहीं मैं भूल तो नहीं गया, नहीं भूले। बस अपने ऊपर भरोसा रखो और चुपचाप आगे बढ़ते जाओ। ट्रस्ट मी, मजा आ जाएगा। So I have full full faith on you. धूम मचा दो मित्रों। And if you keep me daily updated about your targets, अगर आप मुझे Telegram पे डेली अपडेटेड रखते हो तो आपको भी पता है फील आएगी कि यस I am accountable, मैं कहीं ना कहीं सर को लेके अकाउंटेबल हूं and it will be two of us together in this 12 days journey. So keep a smile on your face. या ये एकदम, अरे सर ये कैसी स्माइल बना दी, अरे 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 सर ये कैसी स्माइल बना दी, क्यूटी क्यूटी बना दी, अरे यार, अरे ये ऐसी ही बनेगी क्या, अरे भाई साहब ये तो चश्मा बना दिया, आहा ये बन गई हमारी प्यारी सी स्माइल, बहुत बढ़िया। तो आपने बस अपने चेहरे पे एक प्यारी सी स्माइल रखनी है। Complete this easy challenge and that just needs your patience. मैं बताऊं कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट डालने की जरूरत नहीं है, just patiently keep moving on and trust me मजा आ जाएगा। और हाँ, टेंशन लेके पढ़ाई करी ना, दिमाग में कुछ नहीं जाएगा, वैसी AUDIT है, ठीक है। एकदम एकदम टॉपिक की फील से पढ़ चलना है। पीएसयू AUDIT है, आओ मीठी मीठी कमेटी आ जाएंगी, एस्टिमेट्स कमेटी, ठीक है, पैक, कोपू, कोपू याद है, कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग, हाँ सर, कारो 2020 में बस्सी प्राइवेट लिमिटेड। तो ये जो आपको मीठी मीठी बातें बताई हैं क्लास में, इन सब की अच्छे से फील लेके चलना, मजे से पढ़ना एंड ट्रस्ट मी मजा आ जाएगा। मैं आपके साथ कनेक्टेड हूं वाया Telegram, वाया यूट्यूब, जो भी अपडेट्स होंगी आपको मिलती जाएंगी, बस आपने अपना साथ बनाए रखना है। मैं बताऊं आपको, इस दुनिया में किसी के साथ की जरूरत नहीं है, बस अपने साथ की, क्योंकि हम ही हैं जो थोड़ी थोड़ी काम चोरी करते हैं। So just make sure you are giving your best, एकदम मन लगा के पढ़ोगे एंड ट्रस्ट मी खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। So happy learning, just do your best, just give your best. ये वाला जो पीडीएफ है ये मैं आपको Telegram चैनल पे प्रोवाइड करा दूंगा। मेक श्योर आप इसको एकदम डिलीजेंटली रिलीजियसली फॉलो करें। अगर अभी तक आपने AUDIT पढ़ा ही नहीं है, ठीक है, अगर अभी तक आपने AUDIT पढ़ा ही नहीं है तो मैं आपको बता दूं हमारा जो फास्ट ट्रैक बैच है that is available on bbvirtuals.com, तो आप उसको भी फॉलो करके चल सकते हैं। एंड ट्रस्ट मी, क्लास के साथ साथ ही सारे concepts, question bank and everything will be done, done done done, ठीक है। So just wish you the best, just do well and yeah do make me proud with the coming exams and results. Sir 6 दिन में AUDIT कैसे रिवाइज करना है, जल्दी इसकी वीडियो आएगी, उससे पहले 12 दिन में रिवाइज करके कंप्लीट करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक नहीं किया, like it, subscribe the channel and stay connected for more such videos. Have a great day.